यूपी के संथर कभी नगर के पूर्वसांसद भालचंद यादव ने दुनिया को अलविदा कह दिया। दरसल लम्डी बिमारी से ग्रशित चल रहे थे। पूर्वसांसद भालचंद यादव ने विदानता हॉस्पिटल में आखर सासी ली। और उनका बिरहरगाट में अंतिन संसकार उनके बड़े पुत्र प्रमोध यादव ने किया। इस दोरान प्रवांचल की जानी मानी हस्तियां समेथ वर्तमार, पूर मंत्री विदायक, सांधत समेथ राजनेतिक हस्तियां भी मौद्य वही। भाजन्द यादव चातर राजनेति सस्यासी सफर की सुरवात कर लंबे संगाशों के बीच राजनेति के सिखर तक पहुचे। चालिस वर्त के राजनेतिक जीवन में अपने वसूलों के साथ कभी समझाता नहीं किया, जो अब इस दुन्या को अलविदा किया चुके हैं। जब जब खुद को साबित करने का अफसर मिला तो उन्होंने विरोध्यों को मात देकर साबित करने का भी अकाम किया। ऐसे निता के निधन पर जीले के लोगों में शौप की लहर है और हर किसी के जुबान पर उनके कारों की ही चर्चा है। मुल रूप से महुली ठाना छेत्र के भगवा गाउं के रहने वाले पुरुस सांसत भालचन यादों पेहत परीब किसान परिवार से थे। बचपन में पहलवानी ही उनका शौक था। इंटर्मीडिट की पढ़ाई के बाद डिक्री कॉलेज में पहुचे तो वे राजनीती में उतर गए। वर्स 1989 में पहली बार HRPG कॉलेज से छातर संग उपाद्रक्ष का चुनाव लड़े और हार गए। इस हार के बार बीगे नहीं और सियासत के मैदान में कूत पड़े। अठारा वर्स के लंबे संधर्ष के बाद वर्स 1998 में समाजवादी पार्टी ने भालचन यादों को खलीलाबाद लोगसभा सीट से प्रत्यासी बनाया। तो चुनाव की फिजा ही बदल गई। इस चुनाव में उन्हें गसम लोग 95 लाख मत मेले और बहुत कम अंतर में च कई साउगाते में दर्जनों टेनों के ठहराव के साथ ही बिढहर घाट सड़कों का धर्मार जैसे कई एहम विकास के कार करा है। लेकिन इस बीच जब जिला पर आंच आई तो वे आंदोलन पर भी कूट पड़ी उन्होंने लंबा आंदोलन चलाया। सापा सासर ने जब संद कभी नगर का जिले का दर्जाख खतम किया गया तो इस मुद्डे पर ही पूर सासर ने सापा का साथ छोड जनता दल यू का दामन थाम लिया। अस बीच कुछ मुद्डे को लेकर उन्होंने जनता दल यू का भी साथ छोड दिया और फिर बसपा मे चले गए वर्स 2004 का लोग साभा चुनाओं ने बसपा से जीत कर जनता मिला का तार दूसरी बार चुनाओं जीतने का रिकॉर्ड बनाया। उन्होंने संगर्स की बदालत सथ कभी नगर को जिला बनवा कर ही तम लिया। हाला कि 2007 विदान साभा चुनाओं के ठीक पहले जनता कि कुछ मुद्दों को लेकर उन्होंने बसपा का स्वी साथ छोड़ दिया। और सपा में चले गए 2008 की उप चुनाओं में भालचंद यादव ने चुनाओं जरूर हार गए लेकिन वोड का बतिसक कभी कम नहीं हुआ। सपा में कुछ दिन रहने के बाद उन्होंने कुछ विकास के मुद्दों को लेकर बसपा की सदसेता ग्रहण कर ली अजीले की कई सडकों का विकास कराया। इस बीज दुहजार दस के बच्चायद चुनाओं में बसपा ने सथार्ट नगर जेनपत भेज दिया। भालचंद यादव ने वहां भी अपना पर्चम लाराते हु लेकिन वे हार गए। इसके बार भालचंद एक बार फिर सपा के साथ आए। सपा में आने के साथ ही जनपत को BMCT मार्ग की सवगात दिलाई। 2014 को लोग सभा चुनाओं सपा के टिकट पर लड़ी लेकिन मोधी लहर में चुनाओं हार गए। 2015 पंचैस चुनाओं में अपने बेटे और बहु को जिला पंचैस अदर से बिनाया। 2019 के लोग सभा का चुनाओं भालचंद यादव ने कॉंग्रेस के टिकट पर लड़ा। पर उपस्थित होकर अंतिविदाई दी। संकबीर नगर के गरीबे जुल्मों और सेरेपूर्वांचल भालचंद यादों का आज बहुती दुखाद मुरित हो गई है। इसे संकबीर नगर के लोग कापी दुखी हैं। और आज तक गिड़हर घात पर इतिहासिक इतनी पबली कभी भी किसी के सो में नहीं आई है। झाल के जुखी हैं।